जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना ACHARYA RAJ MISHRA। जितनी भी आज तक मैंने जानकारी ज्योतिष से रिलेटेड दी है, जितनी भी भविष्यवाणियां, मैं ये नहीं कहूंगा कि मेरी की हुई भविष्यवाणी सत्य हुई, लेकिन जो हमारे ऋषियों ने हमको जानकारी दी, जितनी भी मैंने जानकारियां आज तक, जितनी भविष्यवाणियां की है विश्व के अंदर, शायद सभी को मैंने शत प्रतिशत पाया है, वैसी चीजें घटित हुई हैं, ऐसा मेरा मानना है। बाकी जो ऋषियों की परंपरा है ये मेरी, मैं अपनी नहीं कह सकता हूं, मेरे अंदर कुछ नहीं, ये परमात्मा का एक आशीर्वाद है जो शायद देता हूं और वो सत्य घटित होती है। चलिए खैर, budh rashi parivartan कर रहे हैं सात फ़रवरी को। सात फ़रवरी को बुध जा रहे हैं शनि के घर में। क्या प्रभाव होगा प्रत्येक राशि पर, क्या रिजल्ट आने वाला है हर एक राशि पर, इसकी चर्चा करेंगे। मेष के लिए बहुत जबरदस्त रिजल्ट आता हुआ दिख रहा है। कार्य क्षेत्र जितने रुके हुए थे, जो भी डील इत्यादि आपकी रुकी हुई थी, यदि आप बिजनेस करते हैं तो वो सारी डील आपकी होने वाली है। नौकरी करते हैं, नया प्रोजेक्ट आपके हाथ में आने वाला है। नौकरी में अच्छा लाभ नजर आता है, अच्छे कार्य आप कर, करने वाले हैं। बस सावधानी रखिएगा, जल्दबाजी में लिया हुआ डिसीजन नुकसान कर सकते हैं, थोड़ा सा सावधान रहेंगे, अच्छा होने वाला है आपके लिए। अगर हम बात करें, भाग दौड़ रहेगी। वृष राशि के लिए अगर हम बात करेंगे, वृष के लिए भी परिस्थितियां अनुकूल नजर आ रही हैं। बुध की जो परिवर्तन है आपके भाग्य में परिवर्तन लेकर के आने वाला है। बहुत सारी प्रादेशिक यात्राएं होने वाली हैं, मन में प्रसन्नता रहेगी। तो वृष राशि के लिए भी बुध का परिवर्तन बहुत शानदार है। मिथुन के लिए यह परिवर्तन बहुत अच्छा नहीं है। स्वास्थ्य में प्रॉब्लम, बनते हुए कार्यों में अड़चने और मानसिक अशांति, इस प्रकार का संकेत नजर आ रहा है। इसका उपाय क्या हो सकता है, इस पर जरूर चर्चा करेंगे। कर्क राशि के लिए यह परिवर्तन एक बेहतरीन परिवर्तन के रूप में दिख रहा है। जीवन साथी के जीवन में उन्नति होती हुई नजर आ रही है, लेकिन आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बने इस प्रकार का संकेत है। व्यापार और नौकरी में परिवर्तन का संकेत बन रहा है, अच्छे लाभ होंगे। सिंह राशि के लिए यह परिवर्तन, क्योंकि एकादश भाव के स्वामी और सेकंड हाउस के स्वामी बुध होकर के सिक्स्थ हाउस में जाकर के गोचर करेंगे। धन का विशेष व्यय, पार्टनर के साथ धोखा, इस प्रकार का संकेत नजर आ रहा है। सावधान रहने की आवश्यकता है। बात करते हैं हम अगर आगे कन्या राशि को लेकर के, क्योंकि राशि स्वामी हैं और पंचम भाव में जाकर के गोचर करेंगे। प्रेम किसी की तरफ आपका आकर्षण, संतान को लेकर के शुभ समाचार, प्रेम संबंध का योग और बुद्धि में तीव्रता बुद्धि तेज काम करेगी, शेयर मार्केट इत्यादि से आपको लाभ जरूर प्राप्त होगा, एजुकेशन में अच्छा लाभ प्राप्त होगा। अगर हम बात करेंगे तुला राशि को लेकर के, तो तुला राशि के लिए यह संकेत एक अच्छा संकेत है। नई बुध का परिवर्तन बहुत अच्छा है। नए मकान, नई प्रॉपर्टी, नए वाहन का संकेत दिख रहा है। फ्यूचर को लेकर के अच्छी प्लानिंग करेंगे और वो प्लानिंग आपकी सफल होगी, इस प्रकार का संकेत है। वृश्चिक राशि के लिए बेहतरीन संकेत अष्टम भाव के स्वामी और एकादश भाव के स्वामी बुध होकर के आपके थर्ड हाउस में जाकर के गोचर करेंगे। यहां पर भाई बहनों से अच्छे संबंध, प्रादेशिक यात्रा, जो लोग स्पोर्ट्स में हैं स्पेशली उनके लिए अच्छा रिजल्ट, बुद्धि तीव्र गति से काम करे, इस प्रकार का संकेत है। तो वृश्चिक राशि के लिए भी ये परिवर्तन बहुत शानदार रहने वाला है। धनु राशि के लिए अगर हम बात करेंगे, सप्तमेश हैं, सप्तमेश और दशमेश होकर के सेकंड हाउस में गोचर करेंगे। कार्य क्षेत्र से बड़ा धन आने वाला है, शेयर मार्केट से लाभ होने वाला है, इंटरव्यू में अच्छी सफलता प्राप्त होने वाली है, घर में मांगलिक कार्य का आयोजन होने वाला है। तो ये संकेत धनु के लिए भी अच्छा है। मकर के लिए खुद की राशि, खुद के राशि पर गोचर करेंगे और क्योंकि मकर के लिए एक तो खष्टम भाव के स्वामी और नवम भाव के स्वामी हैं, भाग्य का जबरदस्त सहयोग, जिसके कारण जितने भी डील इत्यादि आपकी रुकी हुई थी बिजनेस में, वो सारी पूरी होने वाली हैं। आपका दिमाग इतना तीव्र बनाने वाले हैं इस समय में कि आप जब बात करेंगे किसी से तो आपकी बातों से लोग प्रभावित होंगे। तो मकर के लिए यह परिवर्तन बड़ा शानदार दिख रहा है। कुंभ राशि के लिए द्वादश भाव में जाकर के बुध गोचर करेंगे। द्वादश भाव में बुध का गोचर बहुत अच्छा नहीं है और क्योंकि अष्टम भाव के स्वामी होंगे, कुंभ राशि के लिए देखा जाए अष्टम भाव के स्वामी और पंचम भाव के स्वामी द्वादश भाव में गोचर करें, मित्र की तरफ से धोखा, पढ़ाई से संबंधित विदेश यात्रा, संतान को लेकर के चिंता, ये सारी चीजें आपके साथ रहने वाली हैं। उपाय पर बात करूंगा क्या करना चाहिए। मीन राशि के लिए एकादश भाव में बुध जाकर के गोचर करते हुए दिख रहे हैं। शेयर मार्केट से बहुत अच्छा लाभ आपको मिलेगा। फोर्थ हाउस के स्वामी हैं। प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने और बेचने का संकेत दिखेगा। आत्मविश्वास आपका बढ़ेगा। लॉटरी, सट्टा इत्यादि से आपको खास लाभ की प्राप्ति होती हुई नजर आ रही है। तो इस प्रकार रहेगा। जिनके लिए बुध की परिस्थितियां खराब है उनके लिए क्या कर, क्या होने वाला है, सात से लेकर के और करीब करीब 27 तारीख तक 20 दिन इस प्रकार का प्रयास बुध, इस प्रकार की परिस्थिति बुध करने वाले हैं। क्या करने की आवश्यकता है ऐसे सम, ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत? बुधवार के दिन गाय को हरी पालक खिलाना बहुत फायदेमंद होगा। विधारा के पेड़ की जड़ गले में धारण करके रखना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। रात 9 बजे, दोपहर को 12 बजे आपके लिए लाइव जुड़ता हूं। आप लाइव आकर के मेरे साथ जुड़ करके जो भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या करना चाहती हैं कर सकते हैं। अब इस कार्यक्रम को यहां पर विराम देते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।